तो दोस्तों शुरू हम बात करने वाले INFIBEAM AVENUE लिमिटेड कंपनी के बारे में और INFIBEAM AVENUE के अंदर आज आपको यहाँ पर सिक्स टू सेवन परसेंट के अराउंड की एक बहुत ही अच्छी खासी जो है वो आपको तेज़ी एंड एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव क्लोजिंग भी यहाँ पर देखने को मिली है। तो दोस्तों इन्फीबीम की अगर हम फाइनली यहाँ पर बात करें तो आज अगेन आपको सेवन परसेंट की तेज़ी के साथ ये काउंटर ट्वेंटी एट रुपीज़ जो कि इसका लास्ट रेजिस्टेंस था उसको ब्रेक करके उसके भी ऊपर क्लोज होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। अब अगर आप यहाँ पर INFIBEAM AVENUE को वीकली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो वीकली टाइम फ्रेम पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि 2021 के अंदर जो रेजिस्टेंस जो रिजेक्शंस लगे थे INFIBEAM AVENUE के अंदर 28 से लेकर 29 रुपीज़ के अराउंड के, वहाँ कहीं पर अभी फिलहाल INFIBEAM AVENUE ट्रेड कर रहा है। थर्टी रुपीज़ जो है वो इसका एक हर्डल है। अगर मान लो थर्टी रुपीज़ के लेवल्स को ब्रेक करके INFIBEAM AVENUE ऊपर निकल गया तो फोर्टी, फोर्टी के बाद आपको डायरेक्टली फिफ्टी रुपीज़ तक का भी जो टारगेट है वो ईजिली आता हुआ देखने को मिलेगा। स्टॉक जो है वो फिफ्टी रुपीज़ से लेकर यहाँ पर ऑलमोस्ट छः रुपये तक आ गया था। सिक्स से लेकर अभी फ़िलहाल ट्वेंटी नाइन थर्टी पे चल रहा है और थर्टी से ये काउंटर डेफिनेटली फिफ्टी जाने का अगेन पोटेंशियल रखता है क्योंकि फंडामेंटली स्टॉक के रिजल्ट जो है वो हमें अच्छे खासे देखने को मिलते हैं।